देखे मैंने पहले ही कहा कि किसान संगठनों के साथ हम हमेशा रचनात्वक धंग से सकरात्वक धंग से बात करने की जो कोशी से हैं वो जारी रहेगी और हम बात्चीत करने के लिए तयार हैं किसान संगठनों को ये बात समझना बहुत जरूरी है कि जो कानून की बात की जा रही है वो कानून के बारे में इस तरीके से कोई निर्णाई नहीं लिया जा सकता है जिससे की बाद के दिनों में सब के लिए बगैर सोची समची कि इस्तिती के बारे में लोग आलोच ना करें बलकि हमें ये कोशिस करना चाहिए कि हम इसके सारे पक्षों का ध्यान रखे और उस पर चर्चा दूसरी बात कि किसानों को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा खास करके वैसे संगठनों के नेताओं को जो किसान संगठन से जूड़ करके इस तरह की बाते कर रहे हैं तो आम जन जीवन को बाधीत ना करें आम जन जीवन किसी तरह से परिशान नहों एक सामाने लोगों के लिए कठिनाई पैदा करना मैं समझता हूं कि इससे समस्या का समाधान के बज़ाए समस्या और अधिक उलस्ती है इसलिए मैं किसान संगठनों से यही आज भी निवेदन करूंगा कि जो बाचीत का माहूल है उसको बनाए रखे और बाचीत करते हुए हम समाधान का रास्ता मश्बूत कर रहे हैं लेकिन यहां पर विपक्षी पार्टी हो राहुल गांधी हो लगादर यह कह रहे हैं कि कि माहूल में शांगी हो पाएगा देखे मैं किसान संगठनों को यही कहूंगा किसी राजनीत से प्रेरित होकर नहीं बलके किसान और किसान परिवारों की चिंता लगातार सरकार की है और करेगे किसान संगठनों को इस बात का ध्यान रखते हुए कि हम लगातार इस बात को ध्यान में रखें कि आसामाने इस्तिती पैदा करके किसी का समाधान नहीं हो सकता अगली बैठक कब होगी बताएंगे अगली बताएंगे